बच्चम में मेरी माँ को मैंने रेडियो सुनते हुए देखा था वो रेडियो सुनती थी जिस पर हावा महल करक्रम आता था उसमें मुझे भी जिग्यासा होती थी कि रेडियो कैसे बच्चता है उसमें कुछ गाने वाले बोलने वाले बेटे रहते क्या तो मेरी माने मुझे को बताया कि ऐसा नहीं है कहीं दूर वो लोग बोलते हैं और हम माँ सुनते हैं तब मरे दिमाग में ये आया कि मुझे भी रेडियो में जाना है आगाश्मणी में बोलना है और बोलने के बाद मैं ये सूच रहा था कि मेरी माँ मेरी आवास सुने उसमें हमावल और बिनाका की इतमाला की प्रोग्राम मुझे बहुत पतंता मेरी माँ गुजर गी लेकिन मेरा सपना मेरे दिल में जिन्दा था कि मुझे आगाश्मणी पर जाकर बोलना है जैसा कहा था था कि आप सोचते हैं तो प्रकरती भी आपके साथ में यो काम करना शूरू कर देती जिसको आप चाहते हो मैं अपने लक्ष के पीछे रहा और मुझे ऐसा लागा कि मुझे हर दम यही सुना कि मेरी आवास अच्छी हो और मैं आगाश्मणी पर प्रोग्राम दूँ और शूता मुझे सुने मैं जहां आपिस में काम करता था उस आपिस की खट्सी किड़की से आगाश्मणी का बोर्ड और गेट दिकाई देता था तो मैं कहता था कि लोगों को बलता था कि मैं एक दिन यहां पर जाओंगा और बनूँगा तो लोग हस्ते थे हैं तब मजे पच्चा चला कि लोग जब हस्ते हैं तो आपका देश उच्छा हुता है उच्छा हो देश है तो लोग हस्ते हैं लोग मिलते थे और मैं आगाश्मणी के आडिशन देने पोच्छा तो मुझे फेल कर दिया गया मुझे बड़ा उदास हो गया क्या हुआ मेरी आवास करावगे और मेरे उच्छारन में कोई गलती हो क्या है तो मैं अधिकारी से मुलने पोच्छा कि क्या बहता है क्या बात हो गई कि मेरे को फेल कर दिया तो उन्होंने का कि आपको उर्दू बोलना नहीं आता है मैंने का ये कोई से बलते हैं तो उन्होंने का कि आप गम नहीं बोलते हैं आप गम बलते हैं जिंगगी मेनी बोलते हैं आप जिंदगी नहीं बोलते हैं मैंने का ठीक है मैं गया और मैंने तीन सो रुपे की एक किताब खरी दी अरदू की और मैंने अरदू सेका नुक्ता खाहां लगता है ये सब मैंने सीखने के बाद फिर आडिशन दे जा, आडिशन देने के बाद, आडिशन देने जब मैं पहुचा तो मुझे सिर्ट एक लाइन पढ़ाई और का आप जा सकते हो, मैं फिर नराश हो गया, मुझे लगता कि अभी में मेरे को फैल कर दिया, रिजल्ट आया तो मैं फास, मैं खुश हुआ और उस वेक्ति के फास गया, जिसने अडिशन लेया था, मैंने का कि मुझे सिर्फ एक लाइन पढ़ाई और आपने का चल जाओ, ऐसा क्यों, जबकि सारे लोगों को फुरे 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 पुर्च पढ़ाय गया, तो उन्हेंन और वो दाना हमने दिख लिया था, आप प्रिप्ट के और अच्छा आपने किया, उसके बाद मेरा आवास का सपर शुरू हुआ, मैंने कई डिकॉर्डिंग्स की प्रसारन के, आगाश मनी के तमाम रिक्रम किये, शाक्षी प्रग्राम मेंने किये, एड फिल्में सब किया, वैसे आजाता है, वैसे मेरे दिनी में होगा, एक दिन अचानक मुझे ब्रेन स्थोक हो गया, और होने के बाद मेरा हाथ और मेरा मुँ बोलने लाइक नहीं रहा है, मेरी आवास ही नहीं देम लेक्री थे, ओ, ऐसा, लेकिन मेरे दिमाग में सब कुछ का, उचारन कैसा बोलना है, सब रिकॉर्ड देता है, लेकिन में बोलने में सक्षम नहीं होता है, मेरे को मेलिकल जल्दी नहीं हो बोला, और मैं सिर्फ असपारलो में चार गंटे बाद पोचा, मेरा हाथ कराब हो जाता है, और मेरी आवास निकलना बंद हो गी थी, हॉस्पिटल में मैं ले एक वीडियो देखा, वो वीडियो ऐसा था, कि एक तीन्त बाईया गाड़ी थी, जिसमें एक जुड़े हुए दो लोग थे, बच्चे, एकामू अधर, एकामू इधर, और वो गाड़ी चला रहे थे, और पेट्रोल बहराने आये थे, और वो आपस में बात कर रहे थे, त ये उस वीडियो के अंशक को देखा और सूचा कि ये लोग ऐसे जी सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, तो मैं क्यों नहीं कर सकता है? उस समय मेरे दिमाग में यहीं आया है कि मेरे को मुझे आवास को फिर से जंदा करना है, बोलना है. वो हैं मैं करने लगया प्रैक्टिस करने लगया दीरे दीरे में रिर्कॉर्डिंग करी और लक्ष बे पीछे रहा था मैंने पाल लिया लक्ष को आप कभी भी ऐसा नहीं की छोड़ देना आप उसके पिछे रहो अगर आप गासलेट की लाइन में लोगए तो आपको गासलेट मिलेगा अगर आप शकर की लाइन में लोगए तो आपको शकर मिलेगी मैं आडियो के लाइन में आया तो मुझे आडियो मिला लोगों को बात करने का मुमका मिला और आज मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ मैंने अपनी आवास पर शुरू से काम करना शुरू किया और डिकार्डिंग की और आज मैं थोड़ा बत तकलिब में बोलता हूँ लेकिन बोला जाँ और आपको मेरी बात समझने में आ गए होगी एक बात और मैं कहने चाहता हूँ कि हर आदमी को इश्वर ने खुदा ने एक कॉलिटी जरूर दी होती है चाहे इंसान के रूप में चाहे अपने गुणों के रूप में उस कॉलिटी को आपको पहेशानना है और उसकी इज़त करना है और उसको सवारना है यह आप ध्यान रखें क्योंकि चार मेने पहले, एटे काने के चार मेने पहले, मुझे लगता था कि मेरी आवाज अच्छी नहीं आ रही है, लगा, यार, कब तक मैं बेलों की प्रभाकर मुरे का नमस्कार, मैं बोर हो गया था, मैंने कहा कि मज़े मज़ा नहीं आ रहा है, अपनी आवाज नहीं कि खुदा ने उश्र में कहा कि आपको जो मैंने उपवार देया है, उसकी किमत आप लगानी पार हो, इसलिए मैं उसको औबवाफस लगने की कोश्च किड़के आपको बताता हूं कि आप क्या है, या आपकी आवाज क्या है, उसने मेरी थोड़ी सी आवाज खराब की, ठीक था इसलिए आपको खुदा ने बगवान ने जो भी दिया है उसकी कदर करो और अपने लक्ष के पीछे रहो लक्ष को नहीं चुड़ना एक बार गतम बुद्ध के साथ तीन चार शिश जा रहे थे हैं गाउं से गुजर थे उन्ने देखा कि एक एक गड़े है और वो जा रहे हैं तो एक शिश ने कहा कि गुरू जी गड़े क्या है क्या किया ह। यहाँ पर तो उन्होंने का कि यह गड़े नी है किसी ने पानी निकालनी की कूश की लेकिन उसने क्या किया है अगले अलग जगे एक जगे गड़ा-कोदा का पानी निकला दूसरे तूजरे चोटे ऊसा कुटा तरहा है लेकिन अगर वो एक ही जगे गड़ा खोत कर पानी निकालने लगता है तो पानी निकल जाता है